Hello super learners, class 9 science से हमने शुरू किया है Substance in Common use, जिसका आज हम देखने वाले हैं लेक्चर नंबर 2। लेक्चर 1 ऑलरेडी कवर हो चुका है, जिसमें हमने इस पेज नंबर के पीछे के सारी चीजों को देखा है, और आज हम बात करेंगे पेज नंबर 154 टू 157 पे। इस चैनल पे मैंने ये सारे चैप्टर अपलोड कर दिए, पूरे 18 चैप्टर अपलोडेड है, तो आप उनको पढ़ सकते हो। All the links are in the description. Lecture number 1 का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एंड हाँ, इनके नोट्स आपको इन टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे। My name is Shubham Jha and let's get started with the lecture. आज के लेक्चर का जो हमारा पहला चीज है उसको हम सोप के बारे में पढ़ने वाले हैं। अब देखो सोप क्या होता है, जब हम ऑयल या फिर एनिमल फैट को, ठीक है, बॉइल करते हैं एक्वियस सॉल्यूशन ऑफ सोडियम और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ, तो हमें जो मिलता है वो है सोडियम और potassium salts of carboxylic acids. इसी को हम क्या कहते हैं, सोप्स कहते हैं। डेफिनेशन तुम पढ़ोगे तुम्हें सब समझ में आ जाएगा, बट मैं तुम्हें कुछ चीजें बताता हूं। जब मैं बात करता हूं सोडियम और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, तो मैं बात कर रहा हूं NaOH या फिर KOH, यह है सोडियम या पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। इसका एक्वियस सॉल्यूशन मतलब कि इस चीज को तुम इमेजिन करो कि एक नमक की तरह है, ऐसा मान के चलो, जस्ट इमेजिन, इसको मैंने पानी के साथ मिला दिया, नमक को मैंने पानी के साथ मिला दिया, तो नमक क्या है हमारा, NaCl है, ठीक है, तो पानी में जब मिला दिया तो एक्वियस सॉल्यूशन बन गया इसका, ठीक है। तो उसी तरीके से NaOH और KOH का एक्वियस सॉल्यूशन को मैंने क्या किया, ऑयल या फिर एनिमल फैट के साथ बॉइल किया, तो मुझे क्या मिला, सोडियम और potassium salts of carboxylic acid, जिसको हम सोप कहते हैं। क्लियर है वाला? अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब देखो जो तुम्हारा सॉल्ट होता है, अगर उसको तुम हार्ड वाटर के साथ मिक्स करते हो, तो क्योंकि हार्ड वाटर के अंदर सॉल्ट्स होते हैं, ठीक है, हार्ड वाटर के अंदर भी कुछ मिनरल्स होते हैं, तो क्या करता है, उसके अंदर वो झाग नहीं बनाएगा, प्रेसिपिटेट बना लेगा, ठीक है, मतलब लेदर नहीं बनाएगा, इस तरीके से प्रेसिपिटेट बना देगा और वो नीचे जमा हो जाएगा, ठीक है, मतलब ऐसे लेदर नहीं बनाएगा वो हार्ड वाटर में, सॉफ्ट वाटर में बनाएगा। अगला वाला ध्यान से सुनना, अगर मैं डिफरेंस बताऊं नहाने वाले साबुन के बीच में और, और कपड़े धोने वाले साबुन के बीच में, ठीक है, तो bathing soap and washing soap के बीच में, तो देखो ये जो तुम्हारा बैथिंग सोप होता है इसके अंदर high grade fats and oils का यूज किया जाता है रॉ मटेरियल के तौर पे, और वॉशिंग सोप में लो ग्रेड का यूज किया जाता है। इसी तरीके से बैथिंग सोप जो होता है उसमें एक्सपेंसिव परफ्यूम्स ऐड किए जाते हैं कि अच्छी खुशबू हो। ओके, वॉशिंग सोप में एक चीप परफ्यूम्स का यूज किया जाता है, एक्सपेंसिव परफ्यूम्स नहीं होते। अब ये जो होता है ना, इसमें फ्री अल्काली कंटेंट नहीं होता है सोप के अंदर, बैथिंग सोप के अंदर है। उससे क्या होगा ना, तुम्हारे स्किन को ज्यादा इंजरी नहीं होगी। लेकिन जो वॉशिंग सोप होता है उसके अंदर ये चीज होता है कि तुम्हारे कपड़े सही से साफ हो जाए। यहां तक समझ आया? दो क्वेश्चन है। Which of the following is are, uh, which of the following contain high grade fats? तुम्हें नीचे कमेंट में आंसर बताना है। Which of the following contain cheap perfumes? इनमें से किसके पास चीप परफ्यूम है, ये भी तुम्हें कमेंट में बताना है।
अब मेरी बात सुनो, अगला जो हमारा टॉपिक है वो है detergent. Washing powder Nirma, washing powder Nirma, घड़ी, यस वही वाला डिटर्जेंट, ठीक है। अब जो ये डिटर्जेंट होता है ये वाटर सॉल्युबल क्लींजिंग एजेंट होता है जो कंबाइन करता है इंप्योरिटीज और डर्ट के साथ और उनको और ज्यादा सॉल्युबल बना देता है। जो मैं बोल रहा हूं तुम रीड करोगे तुम्हें समझ आ जाएगा। ये जो है, ये जो साबुन होता है हमारा, उससे कैसे डिफर करता है? अब जो तुम्हारा साबुन है वो क्या करता है, सॉल्ट्स, मतलब वो सीधे स्कम नहीं बनाता है, ठीक है। यहां पे देखो क्या लिखा है, it differs from the soap in not forming a scum, मतलब precipitate with the salts in hard water. तो जो हार्ड वाटर उसके अंदर जो सॉल्ट्स होगा उसके साथ ये क्या नहीं बनाएगा, प्रेसिपिटेट नहीं बनाएगा। बट डिटर्जेंट ऐसा नहीं करता, डिटर्जेंट करता है, ठीक है। मतलब it differs from the soap in not forming a scum, scum नहीं बनाएगा with salts in hard water. Okay, अब देखो यहां पे हमारे पास कोई सर्फ है। अब देखो जो तुम्हारा हैंड वॉश है, डिश वॉश है, शैम्पू है, अगर तुम इन चीजों को ध्यान से देखोगे तो तुम्हें एक चीज दिखेगा, क्या कि अब ये लिक्विड फॉर्म में आते हैं, राइट। तो today the detergent are more likely to be mixture of synthetic chemicals and additives cooked up in a huge chemical plant. Unlike the traditional soap they are generally liquid rather than solids. इनको कुछ केमिकल प्लांट्स में बनाया जाता है और ये पहले की तरह सॉलिड ना होकर के, जो तुम्हारा हैंड वॉश है या फिर जो डिश वॉश है, पहले विम बार यूज करते थे, अब तुम्हारे घर में शायद विम जेल होगा, ठीक है, तो ये लिक्विड होता है। यही चीज यहां पे बताया गया है। क्वेश्चन है which of the following are detergent, तुम्हें बताना है इनमें से कौन सा डिटर्जेंट है। चौथा है dash is soluble water soluble cleansing agent, तुम्हें इसका आंसर नीचे कमेंट में बताना है। और यहां पे ये वाली चीज खत्म होती है। अब हमें अगला जो पढ़ना है वो है रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स के बारे में। Elements with high atomic number are called as radioactive substance. Example के लिए हम ले सकते हैं यूरेनियम, थोरियम, रेडियम। अब ये जो भी सब एटम्स है जिनका हाई एटॉमिक नंबर है, इनके पास एक प्रॉपर्टी है कि ये स्पॉन्टेनियसली मतलब कंटिन्यूअसली इमिट करते रहते हैं invisible highly penetrating and high energy radiation. इसी प्रॉपर्टी को जो एटम्स है जिनका हाई एटॉमिक नंबर और इनकी जो ये प्रॉपर्टी है इसको हम कहते हैं radioactivity. A substance having this property is called as radioactive substance. तो जो भी सब्सटेंस के पास ये प्रॉपर्टी होगा उसे हम क्या कहेंगे, रेडियो एक्टिव सब्सटेंस कहेंगे। The nucleus of a radioactive element is unstable. अब एक जो न्यूक्लियस होता है रेडियो एक्टिव एलिमेंट का वो अनस्टेबल होता है। Radiation occurs from a unstable nucleus. तो ये जो रेडिएशन हो रहा है ना, ये कहां से होता है, उस अनस्टेबल न्यूक्लियस से ही होता है। और जब हम बात करते हैं न्यूक्लियस की, तो न्यूक्लियस के अंदर दो सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं, एक होता है प्रोटॉन और दूसरा होता है न्यूट्रॉन। प्रोटॉन पॉजिटिवली चार्ज होता है, न्यूट्रॉन कैसा होता है, न्यूट्रल होता है नेचर में। Next, radioactive substance are relevant to our day to day life. तो जो रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है ना, हम डे टू डे लाइफ में भी यूज करते हैं, अभी समझ में आएगा तुम्हें।
अब यहाँ पे ध्यान से देखना, three types of radiation are given out of a radioactive substance. एक रेडियो एक्टिव सब्सटेंस से तीन प्रकार के रेडिएशन दिए जा सकते हैं, अल्फा, बीटा एंड गैमा। ये जो है वो गामा है, ठीक है, ये अल्फा है और ये बीटा है। हर एक चीज के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे और सबकी प्रॉपर्टीज भी डिटेल में पढ़ेंगे। Question number five, which of the following is a radioactive substance? तुम्हें नीचे कमेंट में इसका आंसर बताना है। Radiation occurs from a dash nucleus, तुम्हें नीचे कमेंट में इसका भी आंसर बताना है। स्टूडेंट्स, मेरा एक Personal Mentorship Program है जिसमें आपको बेनिफिट्स मिलता है कि आपके पास एक मेरा पर्सनल नंबर होता है, डेडिकेटेड स्टडी प्लानर हम आपके लिए बना के देते हैं, मैं बना के देता हूँ। करियर गाइडेंस आपको प्रोवाइड करूंगा, वन टू वन डिस्कशन करेंगे, आपके जो भी प्रॉब्लम्स होंगे, इंप्रूवमेंट रिपोर्ट मिलेगा आपको और बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। अगर आपको ये लेने की इच्छा है तो आप कैसे डिसाइड करोगे कि मेरे लिए है या नहीं है। लाइफ में अगर तुम्हें कुछ करना है, मचाना है और तुम्हें लगता है कि यार मुझे अगर सही गाइडेंस मिल जाए तो मैं बहुत जबरदस्त मचा सकता हूं, तो ये मेंबरशिप का प्रोग्राम आपके लिए है। बहुत सिंपल है, एक साल का 99 रुपीज है और Discount Code है WINNER, जो आपको यूज करना है। Link is in the description. जैसे ये कोड डालोगे 99 रुपीज पे करके आप आ जाओगे। 24 टू 48 आवर्स में मैं आपको कॉन्टेक्ट करूंगा लेने के बाद, या फिर आपको आपके पास सारे डिटेल्स पहुंच जाएंगे। जल्दी से ले लो मेंबरशिप और बाकी चीजें करते हैं यहाँ पे, ठीक है। ओके, अब ध्यान से सुनो, अगला जो ये बंद हो जाता है। <laughs> Okay, nature of radioactive radiations, अगला पॉइंट है हमारा नेचर ऑफ रेडियो एक्टिव रेडिएशन। तो in 1889 Rutherford discovered that the radiation emitted by radium were of two types. Rutherford ने डिस्कवर किया कि जो रेडिएशन, अ, रेडियम से निकल रहा है वो दो प्रकार से है, और वो है अल्फा रेडिएशन एंड गैम और बीटा रेडिएशन, ठीक है। यहाँ पे बीटा है, ये वाला मैं उसको मार्क करना भूल गया, यहाँ पे बीटा रेडिएशन है, ठीक है, alpha radiation and beta radiation. और विलार्ड नाम के एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने गैमा रेडिएशन को डिस्कवर किया। अभी एक्सपेरिमेंट देखना ध्यान से। अब यहाँ पे क्या किया जा रहा है, ठीक है, the rays are for this purpose the rays are allowed to pass through an electrical field and a photographic plate was held in the path. मतलब यहां पे देखो, यहां पे एक रेडिएशन निकल रहा है, ठीक है, यहां पे हमको एक चीज से, यहां पे ये क्या है, इलेक्ट्रिकल प्लेट्स है, मतलब यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है और निगेटिव चार्ज है। तो हम क्या कर रहे हैं कि एक रेडिएशन को पास कर रहे हैं, एक रेडियो एक्टिव सब्सटेंस से जो रेडिएशन निकल रहा है उसको एक इलेक्ट्रिकल फील्ड से, तो हमें अल्फा, बीटा और गैमा सेपरेट होता दिखेगा ऑन अ फोटोग्राफिक प्लेट। ध्यान से देखना, जब ये रेडिएशन यहां से पास होता है, ठीक है, it was found that radiation were divided into three types, alpha, beta and gamma. One type of radiation deviated slightly towards the negatively charge plate. अब यहां से जब रेडिएशन गया तो तीन रेडिएशन में से एक जो था वो थोड़ा निगेटिव की तरफ गया और उसको हमने अल्फा रेज बोल दिया। ये देखो यहां से निगेटिव ग्रीन वाला जो है वो निगेटिव की तरफ जा रहा है। दूसरा जो था वो दिखा हमें कि पॉजिटिव की तरफ जा रहा है, ऊपर की तरफ ऑरेंज वाला, उसको हम लोग बीटा रेज बोलते हैं। और एक जो था वो बिना डेविएट हुए सीधे चला गया, तो उसको हम लोग गैमा रेज कहते हैं। रदरफोर्ड डिस्कवर्ड डैश रेडिएशन, तुम्हें नीचे कमेंट में आंसर बताना है। विलार्ड डिस्कवर्ड डैश रेडिएशन, तुम्हें नीचे कमेंट में इसका आंसर बताना है। Which rays get deviated positive, uh, to positively charge plate, तुम्हें इसका भी आंसर नीचे कमेंट में बताना है।
अब स्टूडेंट्स क्योंकि हमें अल्फा बीटा और गैमा ये समझ में आया कि बीटा पॉजिटिव की तरफ जा रहा है, अल्फा निगेटिव की तरफ जा रहा है, गैमा सीधे पास हो जा रहा है, तो हमें उनकी प्रॉपर्टीज पढ़ लेनी चाहिए अल्फा बीटा और गैमा की। अगर तुम्हें ये नहीं भी याद रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं है, बस है बुक में इसलिए मैं तुम्हें बता दे रहा हूं। अब हम पहले बात करते हैं nature of alpha rays, beta rays and gamma rays की। तो इनके अंदर जो करंट होता है अल्फा के अंदर, current of alpha is H E plus plus particles, beta के अंदर होता है करंट ई माइनस पार्टिकल्स और गैमा के अंदर होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। प्रॉपर्टी अगर बात में बात करें मास की, तो अल्फा के मास जो है four point zero two two, zero zero two eight, four point zero zero two eight unified mass, U, U मतलब यूनिफाइड मास होता है, हमने ऑलरेडी पढ़ा है ये टर्म वन में। बीटा रेज में होता है zero point zero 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 five four eight U and gamma का कोई मास नहीं होता। फिर प्रॉपर्टी की बात करें तो चार्ज में हम बात कर रहे हैं तो अल्फा के पास पॉजिटिव टू होता है, बीटा के पास निगेटिव होता है और ये इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है गैमा। वेलोसिटी की अगर हम बात करें तो वेलोसिटी में one by five to one by twenty times the velocity of light होगा अल्फा, बीटा होगा one by five to nine by ten times the velocity of light और गैमा का सेम वेलोसिटी होता है जो लाइट की वेलोसिटी है, गैमा वही जो, अ, हल्क के अंदर था। और फिफ्थ वाले प्रॉपर्टी है deviation in the electric field के अगर इलेक्ट्रिक फील्ड में डालेंगे तो अभी हमने एक एक्सपेरिमेंट देखा था, अल्फा जा रहा था निगेटिव की तरफ, बीटा जा रहा था पॉजिटिव की तरफ और गैमा कोई डेविएशन नहीं हुआ, सीधे पास हो गया था। और पेनेट्रेटिंग पावर मतलब किस चीज को पेनेट्रेट कर सकता है, मतलब ये दीवार है मान लो, मेरे अंदर से पास हो सकता है क्या, तो अल्फा पास हो सकता है एक एल्यूमिनियम शीट जिसकी थिकनेस, आ, होगी zero point zero two millimetre, less than zero point zero two millimetre. Beta rays can penetrate aluminium sheet of thickness 2 millimeter, which is 100 times the penetration of alpha particle, इससे 100 टाइम्स है। और gamma can penetrate 15 centimeter thick lead screen, ठीक है, which is 10,000 times, 10,000 times the penetration of alpha particles. Seventh property है आयोनाइजेशन पावर। अब आयोनाइजेशन पावर मतलब होता है कि एक इलेक्ट्रॉन को रिमूव करने की कैपेसिटी एक रे के पास, अल्फा बीटा और ये अगर एक एटम है तो उसके अंदर से इलेक्ट्रॉन कैसे निकालने का, ये सबसे ज्यादा होता है अल्फा के पास, क्योंकि बीटा का साइज ही छोटा होता है तो इसके पास थोड़ा कम होता है और गैमा उससे भी छोटा होता है तो इसका और ज्यादा कम होता है। मतलब अल्फा अगर मान लो ना, इसको ऐसा समझ सकते हो तुम कि एक एटम है, अल्फा अगर यहां से भी निकलेगा तो शायद एक इलेक्ट्रॉन को यहां से निकाल ले, बीटा को थोड़ा और नजदीक आना पड़ेगा, गैमा को थोड़ा और नजदीक से जाना पड़ेगा, ठीक है। इस तरीके से तुम समझ सकते हो आयोनाइजेशन पावर मतलब सिंपली इलेक्ट्रॉन निकालने की कैपेसिटी। अगला है पावर टू प्रोड्यूस फ्लोरेसेंस, मतलब तुम्हें सर्च कर लेना ये वर्ड को, तुम्हें समझ में आ जाएगा, ठीक है, बहुत सिंपल है ये। वेरी हाई है इसका, वेरी लो है और इसका बहुत ही लो है, ठीक है। अच्छा, तुम्हारे घर पे जो लाइट है वो क्या है, सोच के देखो। Question number 10, charge on alpha particle is dash, तुम्हें नीचे कमेंट में आंसर बताना है। Mass of a gamma rays is dash, तुम्हें नीचे इसका भी कमेंट में आंसर बताना है। Which ray has mass but no charge, तुम्हें नीचे कमेंट में इसका आंसर भी बताना है।
Okay, which of the rays has high power to produce fluorescence, इसका भी आंसर तुम्हें नीचे कमेंट में बताना है। तेरह क्वेश्चन हो गए हैं और बात करते हैं uses of radioactive isotope. अब ये जो आइसोटोप वर्ड है इसका मतलब होता है having same atomic number but different atomic mass number, ठीक है। जैसे कि कार्बन का एटॉमिक नंबर ट्वेल्व ही रहेगा, लेकिन कार्बन का एटॉमिक नंबर सिक्स ही रहेगा। मैं बताता हूं तुम्हें, एक कार्बन है, ठीक है, जिसका एटॉमिक नंबर जो होगा, एटॉम नंबर, ऐसे एटॉमिक नंबर को हम Z से रिप्रेजेंट करते हैं, तो Z जो होगा उसका वो छह ही होगा, लेकिन इस कार्बन का जो A होगा atomic mass that can be twelve, that can be fourteen, तो ये जो होगा ना कार्बन ट्वेल्व जिसका ट्वेल्व है एटॉमिक मास, या फिर कार्बन फोर्टीन, ये दोनों एक दूसरे के आइसोटोप्स हैं। बात समझ आ गया? आइसोटोप मतलब होता है simply having same atomic number but different atomic mass number. तो देखो एक मिसकंसेप्शन है कि रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स का खाली बॉम्ब बनाने के काम आता है, ऐसा नहीं है। रेडियो एक्टिव जो भी आइसोटोप्स होते हैं उनको हम अलग-अलग फील्ड में यूज कर सकते हैं, जैसे साइंटिफिक रिसर्च में, एग्रीकल्चर में, इंडस्ट्री में, मेडिसिन में, एक्सेट्रा। और यहाँ पे दो तरीके से हम रेडियो एक्टिव सब्सटेंस का यूज कर सकते हैं। एक तो जो रेडिएशन उनसे निकल रहा है उनका यूज कर सकते हैं, या फिर हम रेडियो एक्टिव सब्सटेंस का ही यूज कर सकते हैं डायरेक्टली। अगला जो पॉइंट है वो है hazards of radioactive radiation. तो रेडियो एक्टिव रेडिएशन में तुम्हारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम को अफेक्ट करता है, जो भी इसके अंदर से रेडिएशन निकल रहा है रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स, वो तुम्हारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम को अफेक्ट कर सकता है, वो तुम्हारे अंदर हेरिडेटरी डिफेक्ट्स पैदा कर सकता है, ठीक है, कि जब बॉम्बार्ड होता है रेडिएशन तो तुम्हारे डीएनए का स्ट्रक्चर बदल जाता है, म्यूटेशन हो सकता है, तो हेरिडेटरी डिफेक्ट हो सकता है। म्यूटेशन मतलब होता है एक sudden change in the genetic structure, इस जेनेटिक स्ट्रक्चर में अचानक से कोई बदलाव आ गया, ठीक है। और दूसरा हो सकता है कि ये अगर तुम्हारे स्किन के अंदर रेडिएशन अगर पेनेट्रेट कर गया तो ये डिसीज कॉज कर सकता है, जैसे कि कैंसर या ल्यूकेमिया, ठीक है, ल्यूकमिया। उसके बाद radiation, the radiate, the radiative pollutant created due to explosion enter the body through air and it is difficult to control them. मान लो कि कहीं पे कोई न्यूक्लियर अटैक हुआ है तो उसके कारण जो भी रेडियो एक्टिव पॉल्यूटेंट्स निकल रहा है, जो पॉल्यूशन हो रहा है, या फिर कहीं पे रेडियो एक्टिव काम होता है न्यूक्लियर चीजों का, तो वहां से जो भी पॉल्यूशन हो रहा है अगर वो तुम्हारे बॉडी के अंदर चला गया हवा के थ्रू, तो उसको बहुत डिफिकल्ट होता है कंट्रोल करना। अब दूसरी बात यह भी है कि रेडियो एक्टिव पॉल्यूटेंट जो होता है रिलीज किया जाता है कभी सी वाटर में, तो वो मछलियों के शरीर में जाता है और ये मछलियां जब हम खाते हैं तो ये ह्यूमन बॉडी में भी चला जाता है। तो इस तरीके से रेडियो एक्टिव सब्सटेंस हमारे अंदर जा सकता है। और रेडियो एक्टिव पेंट जब किया जाता है किसी घड़ी के ऊपर तो वो तुम्हारे को कैंसर भी प्रोड्यूस करके दे सकता है, ठीक है। Radioactive isotopes of strontium ninety can enter the body through plants, fruits, flowers, cereals, milk etcetera. They cause disease like cancer and leukaemia, ठीक है। तो ये जो रेडियो एक्टिव आइसोटोप है स्ट्रोंटियम 90, ये तुम्हारे बॉडी में जा सकता है प्लांट्स, फ्रूट्स वगैरह के थ्रू, और ये कैंसर या ल्यूकेमिया भी कॉज कर सकता है। That's about.
This chapter यहां तक इसका काम हो गया है। अब लेक्चर नंबर थ्री भी आएगा जिसमें हम बाकी की चीजें पढ़ेंगे and that will be the last lecture. Question number fourteen है, dash affects, that dash is affected by the radiation, CNS, PNS, both, none. तो मैं नीचे कमेंट में इसका आंसर देना है। Strontium 90 can enter the body through, किस तरीके से स्ट्रॉन्टियम 90 तुम्हारे बॉडी में जा सकता है। और यहाँ पे हमारा ये पूरा खत्म हुआ, जितने भी क्वेश्चन पूछे गए सभी का जवाब तुम कमेंट्स में दे सकते हो। पर्सनल मेंटरशिप का भी लिंक दे दिया है, तुम ज्वाइन कर सकते हो, बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। एंड द नेक्स्ट लेक्चर दो दिन बाद आ जाएगा, मतलब कल परसों आ जाएगा। तब तक के लिए thank you so much and I am sorry कि ये लेट आ रहा है, बट यहाँ पे ऑलमोस्ट हमने अठारह चैप्टर कंप्लीट कर दिया है पूरा का पूरा। Thank you so much, happy learning.